नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में हम नाफेड के बिहाफ पे MSTC द्वारा कराई जा रही कम्युनिटी ई ऑक्शंस में मार्जिन मनी अथवा प्री बिड EMD जमा करने की विधि को समझेंगे। सबसे पहले आपको हमारी वेबसाइट www.mstcecommerce.com को इंटरनेट एक्सप्लोरर ब्राउज़र में खोलना है एवं यहाँ पे आपको ई रकम, ई राष्ट्रीय किसान एग्री मंडी, जिस लिंक के थ्रू आपने अपना बायर रजिस्ट्रेशन किया था, उस पर क्लिक करना है। इसके पश्चात रजिस्ट्रेशन के दौरान बनाई गई अपनी यूज़र आईडी एवं पासवर्ड को आपको यहाँ पे फीड करना है तथा खुद को एज अ बिडर सेलेक्ट करके आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के पश्चात आपको अपना बायर्स लॉगिन कुछ इस प्रकार का दिखाई देगा, जिसमें आगामी आयोजनों की तिथियाँ, टर्म्स एंड कंडीशंस, प्रीबिड जमा करने का तरीका एवं अन्य लिंक आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। यहाँ पे पे प्रीबिड EMD का लिंक आपको सिलेक्ट करना है तथा यहाँ पे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को अच्छे से पढ़ना है। उसके बाद आपको जो भी प्रीपेड अमाउंट, जैसे मान लीजिए 10 लाख रुपए आपको अगर जमा करना है तो वहाँ पर 10 लाख रुपए का अमाउंट डालने के बाद आपको N E F T R T G S का रेडियो बॉक्स सिलेक्ट करना है। कृपया ध्यान दें, अभी आप ऑनलाइन पेमेंट का लिंक सिलेक्ट ना करें क्योंकि इसे डिसेबल किया गया है। अतः ये अमाउंट डालने के बाद आपको प्रोसीड टू पेमेंट करना है। ये पेमेंट करने के बाद आपके पास एक फॉर्म खुलेगा जहां पे आपको अपना बैंक डिटेल्स, उसका पता, सिटी, पिन कोड, अकाउंट का टाइटल, डेबिट अकाउंट का नंबर तथा अकाउंट का टाइप जैसे सेविंग्स, करंट या ओवरड्राफ्ट सिलेक्ट करना है तथा इसे सिलेक्ट करने के बाद आपको एक चालान जनरेट करना है। आपकी बायर डिटेल्स एवं अमाउंट के साथ ये चालान आपको कुछ इस प्रकार का दिखाई देगा, जिस चालान का प्रिंट लेके आप बैंक में जमा करा सकते हैं। अन्यथा यहाँ पर आई हुई डायनामिक अकाउंट डिटेल्स, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये आईएफएससी कोड है पंजाब नेशनल बैंक एवं क्रेडिट अकाउंट नंबर। इन डिटेल्स के माध्यम से इसे एज अ बेनिफिशियरी आप अपने ऑनलाइन बैंकिंग में भी ऐड कर सकते हैं तथा उसके द्वारा भी आप पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर कृपया ध्यान दें कि हर पेमेंट के लिए आपको एक नया चालान जनरेट करना है तथा किसी एक बार जनरेट करने के बाद चालान को दो दिन के भीतर यूज कर लेना है। कृपया एक चालान से मल्टीपल पेमेंट्स ना करें। जिन दोस्तों का हमारा अकाउंट पंजाब नेशनल बैंक का है वह कृपया बिंदु क्रमांक पाँच पे ध्यान दें, जहां पे आपको दिया गया है कि अगर आपका bank account Punjab national bank का है तो आपको चालान जनरेट करना है। कृपया ध्यान दें कि आपको चालान जनरेट करना है, किंतु आपको चालान में दी हुई डायनामिक बैंक अकाउंट डिटेल्स को यूज ना करते हुए यहाँ दिए हुए अकाउंट नंबर एवं आईएफएससी कोड के थ्रू पेमेंट करना है तथा अपने चालान की प्रति एवं अपने बैंक स्टेटमेंट की प्रति इन दो email IDs N Mohan at M S T C India dot co dot in तथा D Agarwal at M S T C India dot co dot in पर भेज देनी है। यह विधि केवल पंजाब नेशनल बैंक के खाता धारकों के लिए है। इन दोनों में से भी किसी भी तरीके से पेमेंट करने के बाद डेढ़ से दो घंटे के अंदर आपका पेमेंट सिस्टम में अपडेट हो जाएगा, जिसको आप अपने EMD लेजर में जाके चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आप कोई भी दो तिथियों के बीच का अपना अगर लेजर देखेंगे तो इस लेजर में सिस्टम आपको आपका क्लोजिंग बैलेंस दिखा देगा। अतः सभी बायर्स से ये अनुरोध है कि कृपया पेमेंट जमा कराने के बाद बायर लेजर दो से ढाई घंटे में चेक करके अपना अमाउंट सुनिश्चित कर लें एवं उसके पश्चात ही बिड करें। आशा है कि इस वीडियो से आपको मार्जिन मनी अथवा प्रीबिड EMD जमा करने की प्रक्रिया को समझने में आसानी हुई होगी। धन्यवाद।